हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एसडी कैंपस में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि हमने अपने चैनल पर जो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट से रिलेटेड जो है बहुत सारी बातें जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेटेड थी वो बता चुके हैं। आज उसी चैप्टर को मैं आगे बढ़ाते हुए कुछ और महत्वपूर्ण बिंदुओं के साथ आपके साथ प्रस्तुत हूँ। सो स्टार्ट करते हैं हम अपना आज का टॉपिक। दोस्तों, उसी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट यानी समृद्धि और विकास से ही संबंधित ये उसी चैप्टर में आगे है। हमारा ये पॉइंट है मासपेशिय विकास, जिसको मोटर डेवलपमेंट कहा जाता है। दोस्तों, मोटर डेवलपमेंट ये एक क्वेश्चन है कि मोटर डेवलपमेंट क्या होता है। तो मैं अगर आपसे क्लियर शब्द में बोलूं तो कंट्रोल ऑन our muscles, यानी हमारे मांसपेशियों पर नियंत्रण होना ही मासपेशिय विकास कहलाता है। एग्जाम्पल के लिए, जैसे जो बच्चा छोटा होता है या जैसे कि जो बच्चा न्यू बॉर्न बेबी होता है, उसकी जो गर्दन होती है इस पर उसका कंट्रोल नहीं होता। इसलिए जब भी हमें उस बच्चे को गोदी उठाते हैं तो उसकी गर्दन को सपोर्ट करते हुए उठाते हैं। लेकिन जब बच्चा बड़ा हो जाता है या फिर जैसे अब हम लोग हैं, हमारा हमारी मसल्स पर, ऑल मसल्स या नेक सब पर हमारा कंट्रोल है। हमें पता है कि हमारी गर्दन को कितने डिग्री जो है ये घूम सकती है, किधर घुमाना है। तो इन सभी मसल्स पर कंट्रोल होना ही मोटर डेवलपमेंट यानी कि मासपेशिय विकास कहलाता है। अब बात करते हैं कि मांसपेशीय कौशल जो है ये इन्हीं से रिलेटेड जो है मांसपेशीय कौशल कितने प्रकार की होती है, तो ये दो प्रकार की होती है हमारी। एक है हमारी स्थूल गतिक कौशल जिसको ग्रोस मोटर स्किल्स कहा जाता है, और दूसरी हमारी सूक्ष्म गतिक कौशल जिसको फाइन मोटर स्किल्स कहा जाता है। दोस्तों, इस स्थूल गतिक कौशल को या ग्रोस मोटर स्किल्स को बड़ी मांसपेशी भी कहा जाता है और सूक्ष्म गतिक कौशल को फाइन मोटर स्किल्स भी कहा जाता है। दोस्तों, इसके अंदर, इस स्थूल गतिक कौशल के अंदर वे सभी गतिविधियां आएंगी या वे कौशल आएंगे जिसके अंदर जितनी भी हमारी बड़ी मांसपेशियों से संबंधित जो कार्य होंगे या कौशल होंगे उनको हम इसके अंदर लेंगे, और जितनी भी हमारी छोटी मांसपेशियों से संबंधित कार्य या गतिविधियां होंगी उनको हम फाइन मोटर स्किल्स में लेंगे। आइए इन दोनों पॉइंटों को हम एग्जाम्पल के थ्रू पढ़ते हैं। जैसे एग्जाम्पल से दोस्तों, अगर एग्जाम की दृष्टि से देखा जाए तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इन दोनों के एग्जाम से ही क्वेश्चन आते हैं। ग्रोस मोटर स्किल्स के हम एग्जाम्पल देते हैं जैसे कि साइकिल चलाना, चलना, दौड़ना एक्सेट्रा। ये इन सभी के अंदर, जैसे चलने के अंदर हम लोग अपनी कई मसल्स को यूज़ करते हैं, साइकिल चलाने के लिए भी हम लोग अपनी बहुत सारी मसल्स को यूज़ करते हैं और बड़ी बड़ी मसल्स को यूज़ करते हैं जैसे हाथ पैर। तो इसीलिए सभी ग्रोस मोटर स्किल्स के एग्जाम्पल है। बात करते हैं हम अपने फाइन मोटर स्किल्स के एग्जाम्पल की, जैसे कि लिखना, चिपकाना, काटना, जिसके अंदर हमारी छोटी मोटर स्किल्स आती हैं उनको जो है कहा जाता है फाइन मोटर स्किल्स। जैसे लिखने के लिए हम ज़्यादातर सिर्फ इनका ही यूज़ करना है, रिस्ट का ही, कटने के लिए हमें सिर्फ इनका ऐसे यूज़ करना होता है, चिपकाने के लिए भी हमें सिर्फ इतनी ही चीज़ों को, रिस्ट वगैरह को ही घुमाना होता है।
तो इनसे संबंधित जो है हमारा ये जो फाइन मोटर स्किल्स के जो है ये एग्जाम्पल हैं। दोस्तों अगर मैं इन दोनों के अंदर आपको कुछ एग्जाम्पल का या अलग करने का अगर तरीका बताऊं तो एक तरीके से हम बता सकते हैं कि जो भी गतिविधियां या जो भी एक्टिविटी हमारी इन रिस्ट को के थ्रू होती है, जैसे कटिंग, पेस्टिंग, कलर करना, ये सब इसके हम अपने ज़्यादातर जो है इस रिस्ट का या कलाइयों का और इन उंगलियों का यूज़ कर रहे हैं। वो ज़्यादातर एग्जाम्पल जो है हमारा फाइन मोटर स्किल्स का होता है और बाकी जो हमारे ग्रोस मोटर स्किल्स के होते हैं। इसको समझाते हुए दोस्तों मैं यहाँ पर एक बार इन एग्जाम्पल्स को देख लीजिएगा और इसके बाद मैं आपसे क्वेश्चन एक पूछती हूँ। मान लीजिए मैं आपसे एक क्वेश्चन आपके सामने मैं पूछूं कि निम्न में से फाइन मोटर स्किल्स कौन सा है। मान लीजिए मैं क्वेश्चन पूछूं और मैंने ऑप्शन लिखा, जैसे कि फर्स्ट is लिखना और दूसरा है आपका मान लीजिए बी ऑप्शन है काटना, या तीसरा ऑप्शन है हमारा सी ऑप्शन है चिपकाना, और फोर्थ ऑप्शन है हमारा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी है हमारा जैसे कि पलक झपकाना। दोस्तों अगर मैं अब आपसे यहाँ पर पूछूं कि इनमें से निम्न में से फाइन मोटर स्किल्स कौन सा है, आप इन सभी में अगर आप इन एग्जाम्पल्स को ध्यान देंगे और अगर आपको यहाँ पर देख सकते हैं कि लिखना, चिपकाना, काटना, ये तीनों ही पॉइंट मैंने किसके अंदर लिखा हुआ है, फाइन मोटर स्किल्स के अंदर लिखा हुआ है। इसके बावजूद मैंने जो है क्वेश्चन पूछा, यही तीनों ऑप्शंस लिख दिए यहाँ पे, लिखना, काटना, चिपकाना और पलक झपकाना एक और पॉइंट लिख दिया। तीनों के तीनों मैंने अभी जो है ये आपको फाइन मोटर स्किल्स का एग्जाम्पल दिए। स्टिल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा कि निम्न में से कौन सा फाइन मोटर स्किल्स है। दोस्तों अगर हम मेरे आपने जो है कंफ्यूज हो जाएंगे कि क्या पता ये क्वेश्चन गलत है, तो ऐसा नहीं है। इस प्रश्न का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पलक झपकाना। दोस्तों यहाँ पर मतलब मेरा ये है कि जो चीज हम साइकोलॉजी के अंदर पढ़ते हैं, अगर आप उस चीज को अच्छे से समझ पाएंगे तभी हम पेडागोजी के क्वेश्चंस कर पाएंगे। यहाँ पर फाइन मोटर स्किल्स का मतलब ये है कि ऑलवेज हमें क्वेश्चंस को अकॉर्डिंग टू ऑप्शंस अटेम्प्ट करना चाहिए। मुझे यहाँ पर इसने फाइन मोटर स्किल्स पूछा है तो मुझे यहाँ पर ये नहीं फाइंड आउट करना कि क्वेश्चन गलत हो सकता है या ऑप्शन गलत हो सकता है, क्योंकि लिमिटेड टाइम के अंदर वो हमें एग्जाम के बाद बाहर आने के बाद पता लगेगा एग्जाम सेंटर से कि कौन सा क्वेश्चन गलत है या सही है। तो उस समय हमें एक उचित समय सही आंसर लगाना होगा। तो दिए गए ऑप्शन के आधार पर अगर मैं लगाऊं तो फाइन मोटर स्किल्स मैंने आपको बताया था कि सूक्ष्म गतिक कौशल होते हैं, इसमें छोटी मांसपेशियां होती हैं। तो दिए गए ऑप्शंस में जो हमारी सबसे छोटी मांसपेशियों का यूज हो रहा है वो हमारे ब्लिंकिंग यानी कि पलक झपकाने में हो रहा है। That's why दिए गए ऑप्शन में से ये आंसर होगा। बेशक मैंने ये आपको एग्जाम्पल लिखवाया है तब भी। और दोस्तों अगर आप बोलेंगे कि मैंने इससे थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि जो हमारी ये व्रिस्ट है इनसे रिलेटेड जो हमारी एक्टिविटी होती है वो फाइन मोटर स्किल्स में आती है, तो पलक झपकाना तो हमारी व्रिस्ट से रिलेटेड है ही नहीं, तो ये फाइन मोटर स्किल्स में कोई कैसे आ गई। दोस्तों ये मैंने आपको जस्ट एक एग्जाम्पल बताया है कि ये ऐसा हो सकता है, जितनी छोटी मांसपेशियां हैं वो फाइन में आती हैं। कोई इसके लिए स्पेसिफिक सेंटीमीटर या मेजरमेंट नहीं बताया गया है कि 5 से 10 सेंटीमीटर की मांसपेशियां जो हैं वो हमारी ग्रोस के अंदर आएंगी और 2 से 3 सेंटीमीटर की जो मांसपेशियां हैं वो फाइन मोटर स्किल्स के अंदर आएंगी। ऐसा कुछ स्पेसिफिक ब्यौरा नहीं दिया गया है। इसके अंदर हमें अपनी समझ के आधार पर दिए गए ऑप्शन के अंदर देखना होगा कि किसके अंदर हमने जो है सबसे छोटी मांसपेशियों का प्रयोग किया, that's why वही हमारा आंसर होगा। आते हैं अब इस चैप्टर को और आगे बढ़ाते हुए इसके बारे में बात करते हैं। दोस्तों यहाँ पर हम ग्रोथ एंड डेवलपमेंट पढ़ रहे हैं, यानी वृद्धि और विकास, और उसी से संबंधित हम बात कर रहे हैं यहाँ पर उनकी स्टेजेस की, यानी स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट, यानी विकास से संबंधित अवस्थाएं। दोस्तों इसकी जो हमारी पहली स्टेज है वो है प्री नेटल स्टेज, या इसको प्रसव पूर्व अवस्था कहते हैं, और इसका एज पीरियड जो है वो है 0 to 9 month या बिफोर बर्थ। जो दोस्तों जो कंसेप्शन पीरियड हमारा होता है, यानी गर्भाधान का समय होता है, और जो जन्म से पहले का समय गर्भाधान का समय है उसे जो है प्रीनेटल स्टेज कहा जाता है। ये हमारी पहली अवस्था होती है, ना कि इन्फेंसी अर्थात शैशवावस्था हमारी दूसरी स्टेज है, ना कि फर्स्ट। दोस्तों इसके कैरेक्टरिस्टिक्स में एक हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है हमारे एग्जाम के अंदर कि शारीरिक विकास यानी फिजिकल डेवलपमेंट सबसे तीव्र गति से यानी फास्टेस्ट स्टेज से रेट से कौन सी स्टेज में होता है, तो उसका आंसर हमारा जो है ये प्रीनेटल होगा, यानी प्रीनेटल के अंदर हमारा शारीरिक विकास बहुत ही तीव्र गति से होता है। फ्रेंड्स आप इस चीज को देख सकते होंगे कि अब जैसे हमारा जो डेवलप बर्थ जब होता है तो उस समय जो भी हमारे बॉडी का स्ट्रक्चर होता है, लाइक आंख, नाक, मुंह, फेस, हाथ, पैर हमारे जैसे बनने होते हैं वो कंप्लीट बन चुका होता है। लेकिन हमारे जो गर्भ के समय कंसेप्शन पीरियड के अंदर इतनी तीव्र गति से डेवलपमेंट होता है कि इतनी जल्दी से हम लोग जो है एक वन सेल से यानी एक कोशिका से हम कंप्लीट ह्यूमन में रेडी हो जाते हैं। हमारे सारा का सारा जो डेवलपमेंट का जो स्ट्रक्चर है वहीं पर तैयार हो जाता है। इस हिसाब से ही हम अंदाजा लगा सकते हैं कि उस स्टेज के अंदर हमारा फिजिकल डेवलपमेंट जो है वो कितनी फास्टेस्ट रेट से होता है। दोस्तों हम बात करते हैं अपनी सेकेंड स्टेज की यानी दूसरी स्टेज अवस्था की, और हमारी सेकेंड स्टेज का नाम है शैशवावस्था अर्थात इन्फेंसी पीरियड। दोस्तों इसकी एज है 0 to 2 year. आप बोलेंगे यहाँ पर ये 0 कैसा है, तो ये 0 जो है ये बर्थ के बाद वाला है, वो 0 बिफोर बर्थ था, वो कंसेप्शन पीरियड का था, और ये वाला जो है हमारा ये आफ्टर बर्थ है। ये 0 to जो है जब बच्चा जन्म ले लेता है, यानी एक दिन के बच्चे से लेकर के या 1 घंटे के बच्चे से लेकर के जब तक 2 साल का बच्चा होता है उस पीरियड को हम इन्फेंसी स्टेज कहते हैं या शैशवावस्था कहते हैं। अब बात करते हैं हम इस स्टेज की करेक्टरिस्टिक्स की। तो सबसे पहले इसकी करेक्टरिस्टिक्स है प्रतिक्रिया की अवस्था, यानी इसको रिफ्लेक्स एक्शन स्टेज कहा जाता है। दोस्तों DSSSB के एग्जाम के अंदर ये पॉइंट आ चुका है कि रिफ्लेक्स एक्शन की स्टेज किसे कहा जाता है, तो शैशवावस्था को कहा जाता है। बच्चे छोटे होते हैं, लाइक 2-3 महीने के जो बच्चे होते हैं वो 1-2 महीने के या 2 महीने के बच्चे जो होते हैं ये सिर्फ रिफ्लेक्स एक्शन ही करते हैं। जैसे कि बच्चों की मान लीजिए ऐसे मुट्ठी खुली हुई है और हम अपनी उंगली जो है बच्चे के हाथ में रखते हैं, बच्चा रिफ्लेक्स एक्शन करता है और वो बंद कर लेता है। हम बार बार बच्चे को ऐसी एक्टिविटी करके परेशान करते हैं, बच्चा बोलता नहीं और बच्चा भी बार बार वो जो है रिफ्लेक्स एक्शन करता रहता है। तो that's why उस स्टेज में बच्चा जो है वो निर्भर होता है रिफ्लेक्स एक्शंस के थ्रू। उसको जो है प्रॉब्लम, मतलब जैसे बच्चा जो लाइट जो है जल रही है, बच्चा जो न्यू बॉर्न बेबी होता है वो जो जैसे ट्यूबलाइट मान लीजिए जल रही है, इसके सामने जो है बच्चा अपनी आंखें नहीं खोल पाता है, इसके कारण बच्चा जगा रहता है बट बच्चा फिर भी वो अपनी आंखों को बंद रखता है। इसके अंदर बच्चा ज्यादातर जो है सिर्फ रिफ्लेक्स एक्शन करता, सॉरी प्रतिक्रिया यानी रिफ्लेक्स एक्शन करता है। That's why इस स्टेज को जो है रिफ्लेक्स एक्शन की स्टेज यानी प्रतिक्रिया की अवस्था कहा जाता है। दूसरा पॉइंट हम इसके अंदर आते हैं प्रतिक्रिया से लक्ष्य उन्मुखी गतिविधि की ओर अग्रसर होना। इसको हम बोल सकते हैं दोस्तों, इंग्लिश में बोल सकते हैं move from reflex action to goal orientation, यानी कि इसके अंदर बच्चा जो है रिफ्लेक्स एक्शन से मूव करता है गोल ओरिएंटेशन की ओर। दोस्तों मैंने जो एग्जाम्पल दिया था 2-3 महीने का, वो बच्चा ज्यादातर रिफ्लेक्शन करता है, लेकिन आप बात करते हैं यहाँ पर 2 साल तक के बच्चे हैं। आपका बच्चा जो है जो 2 साल का होने वाला है यानी 22 महीने का जो बच्चा है, या आपका जो है मान लीजिए 20 महीने का जो बच्चा है, 1.5 साल का बच्चा है, वो बच्चा जो है कुछ अपनी बातों को बोल भी सकता है। वो रिफ्लेक्स एक्शन के अलावा जो उस बच्चे की जरूरतमंद की जो चीजें होती हैं बच्चा उनको बोलकर या अदर एक्टिविटी करके अपनी बातों को बताता है। यानी कि इसी स्टेज में बच्चा जो है रिफ्लेक्स एक्शन से अपने लक्ष्य उन्मुखी गतिविधि की ओर अग्रसर हो जाता है, यानी जो उसकी आवश्यकता वाली चीजें हैं बच्चों उनकी ओर अग्रसर होने लगता है, अलग अलग एक्शंस देने लगते हैं, बोलने भी लगते हैं। तो इसीलिए जो है ये पॉइंट भी इसके अंदर भी आता है। बात करते हैं इनकी और करेक्टरिस्टिक्स की। दोस्तों यहाँ पर पॉइंट लिखा है वस्तु स्थायित्व, इसको इंग्लिश में बोला जाता है ऑब्जेक्ट परमानेंस। दोस्तों वस्तु स्थायित्व जो है एग्जाम में बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, ctet DSSSB हर एग्जाम में जो है ये ज्यादातर एग्जाम्स में पूछ चुका है ये क्वेश्चन। वस्तु स्थायित्व भी जो है यानी object permanence is also a characteristics of infancy stage. दोस्तों इसके अंदर क्या होता है मैं अगर आपको बता दूं, जैसे मान लीजिए वस्तु स्थायित्व क्या होता है, ऑब्जेक्ट परमानेंस क्या होता है। जैसे मान लीजिए ये मोबाइल है, अगर ये मोबाइल जो है अभी आपके आंख के सामने है, अगर मैं इसको आपकी आंख के सामने से हटा दूं तब भी इस मोबाइल की इमेज आपके सामने परमानेंट रह जाएगी। वस्तु को कहते हैं ऑब्जेक्ट, यानी ये मोबाइल क्या है, ऑब्जेक्ट, और इस ऑब्जेक्ट को मैंने आपकी आंखों के सामने से हाइड कर दिया, स्टिल इस ऑब्जेक्ट की जो है इमेज आपके माइंड में परमानेंट हो गई। इसी चीज को कहा जाता है ऑब्जेक्ट परमानेंस, यानी कि वस्तु हमारी आंख के सामने न होने पर भी उसका चित्र यानी हमारी मेंटल इमेज होती है, उसको क्या कहा जाता है, ऑब्जेक्ट परमानेंस या वस्तु स्थायित्व। दोस्तों हमारा रिटन एग्जाम या एक्सप्लेन करने वाला एग्जाम नहीं है, ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम है, इसका मीनिंग नहीं पूछेगा। एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछता है हमारा कि वस्तु स्थायित्व जो है कौन सी स्टेज में होता है और कौन सी स्टेज में नहीं होता। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगी कि वस्तु स्थायित्व अगर ये क्वेश्चन में ये आए कि वस्तु स्थायित्व कौन सी स्टेज में नहीं होता, तो उसका आंसर इन्फेंसी स्टेज यानी कि शैशवावस्था होगा। और अगर एग्जाम में क्वेश्चन ये आए कि वस्तु स्थायित्व जो है कौन से स्टेज में होता है, तो भी इसका आंसर जो है आपका वस्तु स्थायित्व ही आएगा। जैसे कि ये आपको जो है एक्सप्लेन करके वो नहीं देगा, वो कंफ्यूजिंग करके देता है, लेकिन मैं यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करके बता देती हूँ कि कैसे होगा वस्तु स्थायित्व, होगा भी और नहीं भी होगा, इन्फेंसी पीरियड में ही ये बातें कैसे होंगी। दोस्तों जैसे कि जो बच्चा मान लीजिए 2 महीने के बच्चे पे हम फिर आ जाते हैं, 2 मंथ का बच्चा मान लीजिए इस मार्कर से खेल रहा है और इसको मुंह में ले रहा है। 2 महीने का बच्चा जब इससे खेल रहा है, उसकी मम्मी आती है और इस मार्कर को हटा लेती है और बच्चा पलट करके चद्दर को मुंह में लेने लगता है, यानी ये वस्तु उसके सामने से हट गई, बच्चा उसको भूल गया और वो किसी और चीज की तरफ अग्रसर होके उस चीज को जो है अपने मुंह में लेने लगता है, उससे खेलने लगता है। इसका मतलब कि वस्तु जब उसकी आंख के सामने से हट गई तो वस्तु का स्थायित्व जो है बच्चे उसके लिए खत्म हो गया, यानी बच्चे के अंदर जो है ऑब्जेक्ट परमानेंस नहीं होता। कौन से स्टेज में, जो इन्फेंसी पीरियड की जो अर्ली पीरियड होता है यानी प्रारंभिक समय होता है उसमें। लेकिन हम बात करते हैं मान लीजिए जब बच्चा हमारा 18 मंथ का या 2 साल का होने वाला जो बच्चा होता है वो इस मार्कर से खेल रहा है और इस मार्कर को उसकी मम्मा जो है फिर हटा देती है, क्या बच्चा शांत बैठ जाएगा? नहीं। बच्चा पहली बात तो यहाँ पर लोट लोट के रोएगा और उसके बाद जो है बच्चा हर एक उस जगह पे इस मार्कर को सर्च करने का प्रयत्न करेगा जहां पर उसकी मम्मी ने इस मार्कर को छुपाया होगा। इसका मतलब ये है कि ऑब्जेक्ट जो है उसकी आंखों से हाइड करने के बावजूद भी इस ऑब्जेक्ट का परमानेंस जो है यानी वस्तु स्थायित्व तो उसके माइंड पर है, इसका चित्र उसकी मेंटल इमेज है उसके माइंड में। तो इसका मतलब कि उस बच्चे में जो है क्या है, वस्तु स्थायित्व यानी ऑब्जेक्ट परमानेंस। और ये दोनों के दोनों बच्चे कौन से स्टेज में आते हैं हमारे 0 to 2 year में, यानी इन्फेंसी पीरियड के अंदर। That's why question चाहे ये पूछे किसमें नहीं होता या किसमें होता है या किसमें प्रारंभ होता है, इन तीनों का ही आंसर आपका इन्फेंसी स्टेज होगा। बात करते हैं अभी इसकी अन्य कैरेक्टरिस्टिक्स की।
एक और पॉइंट है दोस्तों, अनुकरण की अवस्था। ये भी DSSSB में पूछा जा चुका है हमारा क्वेश्चन, अनुकरण यानी इमिटेशन। दोस्तों 0 से 2 साल के जो बच्चे होते हैं ये ज़्यादातर चीज़ों को अनुकरण के माध्यम से सीखते हैं और अनुकरण ये करते हैं। मान लीजिए कि एक महिला है, वो जो है अपनी नंद को बोलती है, उसका नाम मान लीजिए सीमा है, और उसको बोलती है कि सीमा इधर आना। तो जो वहाँ पर बच्चा है जो कि इन्फेंसी पीरियड का यानी 0 to 2 year का जो बच्चा है, मान लीजिए वो 18 मंथ का बच्चा है या 20 मंथ का जो बच्चा है, वो 20 मंथ का बच्चा उस मम्मी की बात को सुनेगा और वो उसको अनुकरण करेगा यानी दोहराएगा, वो मम्मी की आवाज़ को रिपीट करके बोलेगा कि सीमा इधर आना, यानी कि बच्चा इसके अंदर हर एक बात को जो है अनुकरण करता है। दोस्तों मैं आपको अपना ही एग्जाम्पल देती हूँ, जैसे कि मेरे घर में जो मेरे पापा को मेरे ताऊ के बच्चे जो है वो चाचा कहते थे। मैं जो उनकी बातों को सुनती थी तो मैं भी अपने पापा को चाचा कहती थी। मेरी मम्मी मुझे बार बार सिखाती बट मैं नहीं सुनती थी। मैं अपने पापा को चाचा क्यों कहना सीखी, क्योंकि मैंने जो मेरी दीदी वगैरह ने बोलते थे मैंने उनकी बातों को अनुकरण करके ये चीज़ सीख लिया था। वैसे बाद में मैं सीख गई थी, मेरी मम्मी ने सिखा दिया था। सो दोस्तों ये थी हमारी इस स्टेज की करेक्टरिस्टिक्स। मैं इसकी और भी आगे स्टेजेस लेकर के आती रहूंगी। आप इसी प्रकार हमारे वीडियोस को देखते रहिए, वीडियोस को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। धन्यवाद।